हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with AK forty seven पे। दोस्तों SSC GD कांस्टेबल में अभी तक जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं उसको हम इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए सीधे चलते हैं हम सीधे अपने पहले प्रश्न की ओर।
कीर्ति का विलोम शब्द क्या है? तो कीर्ति का विलोम शब्द जो होता है दोस्तों वो होता है अपकीर्ति। अगला प्रश्न है, चंद्र का समानार्थी शब्द क्या है? तो दोस्तों चंद्र का समानार्थी जो शब्द है वो बहुत सारे हो जाते हैं, जैसे राकेश, हिमांशु, निशिकर और रात्रिकर। तो ऑप्शन में जो दिया हुआ था दोस्तों वो दिया हुआ था राकेश, यानी कि ऑप्शन के हिसाब से अगर चलेंगे हम तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राकेश, क्योंकि ऑप्शन में राकेश दिया हुआ था। अगला प्रश्न है, लंगोटी में फाग खेलना मुहावरे का क्या अर्थ है? तो लंगोटी में फाग खेलना मुहावरे का जो अर्थ होता है वो दरिद्रता में आनंद मनाना। अगला प्रश्न है दोस्तों, भरने वा, भरने वाला प्रश्न है अगला, डैश लोग ऐसे ही रहते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि यहाँ पर जो खाली स्थान है क्या भरा जाएगा। यहाँ पर यहाँ पर दोस्तों ऑप्शन में अधिकतर, ज़्यादातर ऐसे ऐसे करके ऑप्शन थे, तो मेरे हिसाब से तो यहाँ तो अधिकतर भरा जाएगा। यदि आपके हिसाब से कुछ अगला भरा जाता है तो आप कमेंट में आंसर देख सकते हैं कि यहाँ पर क्या भरा जाए भरा जाएगा। अगले प्रश्न की ओर हम चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, अनुकरणी का शुद्ध रूप क्या है? दोस्तों आपको लिखा था कि अनुकरणी कैसे लिखा जाएगा, तो अनुकरणी को देख लीजिए दोस्तों कैसे लिखा जाता है। अनुकरणी को अनुकरणी लिखा जाता है। आप देख सकते हैं किस प्रकार से लिखा गया है अनुकरणीय। अगला प्रश्न है, जानने की इच्छा रखने वालों के लिए एक शब्द क्या है? दोस्तों जो जानने की इच्छा रखता है उसको जिज्ञासु कहा जाता है। अगला प्रश्न है, हम यह कह सकते हैं कि हमारे चारों ओर डैश है। दोस्तों यहाँ पे बताना था कि आपको क्या भरा भरा जाएगा। यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे भरा जाएगा वातावरण। हम यह कह सकते हैं कि हमारे चारों ओर वातावरण है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला प्रश्न आया हुआ था कि धारा तीन सौ चौवन का संबंध किससे है? तो धारा तीन सौ चौवन जो संबंधित है दोस्तों वो छेड़खानी से संबंधित है। किससे संबंधित है धारा तीन सौ चौवन? छेड़खानी से संबंधित है। दोस्तों अभी तक धारा से SSC gd में एग्जाम में देखने को नहीं मिला था, लेकिन इस शिफ्ट में जो है धारा से भी प्रश्न पूछे गए थे। अगर हम बात करें धारा तीन सौ दो किससे संबंधित है, धारा तीन सौ दो, तो धारा तीन सौ दो जो संबंधित है वो हत्या से संबंधित है। किससे संबंधित है धारा तीन सौ दो? हत्या से संबंधित है धारा तीन सौ दो। अगला प्रश्न है, बागवानी के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो दोस्तों बागवानी के अध्ययन को हॉर्टिकल्चर कहा जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों आया हुआ था कि पीला वस्त्र पहनकर कौन सा लोक नृत्य किया जाता है? दोस्तों इसका आंसर राइट मुझे नहीं पता है, यदि आपको पता है तो आप कमेंट में अपना आंसर दे सकते हैं। अगला प्रश्न है, आर्य समाज की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? तो आर्य समाज की स्थापना के समय जो भारत के वायसराय थे वो थे लॉर्ड नॉर्थ ब्रूक। अगला प्रश्न दोस्तों रीजनिंग से संबंधित है कि सुवा का संबंध फिजी से है तो हेलसिंकी का संबंध किससे होगा? यहाँ पे बताना था कि आपको क्या भरा जाएगा, तो हेलसिंकी का संबंध फिनलैंड से हो जाएगा। ये दोस्तों राजधानी से ले लिया है, तो जिसको राज्य एवं राजधानी याद रहेगा वही इस क्वेश्चन को कर सकता है। अगला प्रश्न है, इसको दोस्तों क्रम में व्यवस्थित करना था कि बीज, अंकुर, पौधा, फूल और फल को व्यवस्थित क्रम में व्यवस्थित कीजिए, यानी कि इसको व्यवस्थित क्रम में पूरा बैठाना था। दोस्तों ये एकदम सही सही बैठाया गया है सेम, यानी कि पहले बीज आएगा, बीज से अंकुर होगा, अंकुर से पौधा बनेगा, पौधा से फूल बनेगा, फूल से हमारा जो है वो फल मिल जाएगा। तो इसको भी क्रम वाइज में बैठाना था। अगला प्रश्न है, खोदा पहाड़ निकली चुहिया मुहावरे का क्या अर्थ है? तो दोस्तों खोदा पहाड़ निकली चुहिया मुहावरे का जो अर्थ होता है होता है अधिक परिश्रम करने पर भी कम लाभ है। अगला प्रश्न है, वर्तमान समय में कितने भारतीय राज्यों में द्विसदनात्मक व्यवस्था है? तो दोस्तों अगर हम वर्तमान समय की बात करें तो वर्तमान समय में भारत के छह राज्यों में जो है वह द्विसदनात्मक व्यवस्था है। अगर हम बात करें पश्चिम बंगाल की तो पश्चिम बंगाल में द्विसदनात्मक व्यवस्था जो है अभी प्रस्तावित है, अभी बना हुआ नहीं है दोस्तों, वहाँ पे अभी बन रहा है। अगर बन जाएगा तो, तो प्रेजेंट टाइम में तब कितने हो जाएंगे, पूरे सात ठो हो जाएंगे। अगला प्रश्न दोस्तों रीजनिंग था कि दोस्तों पूछा था कि चौदह, उनतीस, सत्तावन, एक सौ पंद्रह, उनतीस, यहाँ पे क्या आएगा? दोस्तों इस, इसका आंसर जो राइट हो जाएगा चार सौ उनचास। अब देखिए दोस्तों इसमें लॉजिक क्या लगा है, इसमें लॉजिक लगा है चौदह गुना दो कर दिया है, चौदह गुना दो तीस होता है, फिर माइनस एक कर। अगला भी प्रश्न दोस्तों रीजनिंग से ही संबंधित है, चौंतीस, सैंतीस, बयालीस, उनचास, साठ, तिहत्तर, नब्बे, फिर नब्बे के बाद यहाँ पर क्या आएगा? दोस्तों इसका राइट आंसर मुझे नहीं पता है, यदि आपको पता है तो आप कमेंट में आंसर देख सकते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि जूट उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन सा है? तो जूट उत्पादन में जो अग्रणी राज्य है वह है पश्चिम बंगाल। अगला प्रश्न है, नूरजहाँ का अन्य नाम क्या है? तो दोस्तों नूरजहाँ का जो अन्य नाम है वो मेहरुन्निसा है, मेहरुन्निसा को ही नूरजहाँ के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों आया था कि रुपए की छपाई किस धारा के अंतर्गत किया जाता है? इसका भी दोस्तों मुझे राइट आंसर नहीं पता है, यदि आपको पता है तो आप कमेंट में अपना आंसर दे, दे सकते हैं। चलते हैं दोस्तों अपने सीधे first shift के क्वेश्चन की ओर। तो चलिए हम first shift के भी कुछ प्रश्न को देख लेते हैं। जैसे दोस्तों हमारा first shift का पहला क्वेश्चन है 25 नवंबर के first shift का, मुंबई इंडियंस अब तक कितनी बार आईपीएल जीत चुका है? तो मुंबई इंडियंस जो है अब तक 5 बार आईपीएल को जीत गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि मिर्गी दिवस कब मनाया जाता है? तो मिर्गी दिवस जो मनाया जाता है वो 17 नवंबर को मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, एशियाई खेल 2022 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो एशियाई खेल 2022 का जो आयोजन किया जाएगा वो हांगझू के चीन में किया जाएगा। कहाँ किया जाएगा एशियाई खेल 2022 का आयोजन? हांगझू के चीन में किया जाएगा। अगला प्रश्न है, महालवाड़ी व्यवस्था की शुरुआत किसने की थी? तो महालवाड़ी व्यवस्था की जो शुरुआत की थी वो मैकेंजी ने किया था। अगला प्रश्न है, मलेरिया किस मच्छर के काटने से होता है? तो दोस्तों मलेरिया जो होता है वो मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से होता है। अगला प्रश्न है, PETA person of the year 2019 से किसे सम्मानित किया गया है? तो PETA person of the year 2019 से जो सम्मानित किया गया है वो जोकिन फिनिक्स को सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न दोस्तों आया होता कि आगमन का विलोम शब्द क्या है? तो आगमन का विलोम शब्द जो होता है दोस्तों वो होता है गमन। क्या होता है आगमन का विलोम शब्द? गमन। अगला प्रश्न है, पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2020 में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर है? तो पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2020 में जो है वह केरल फर्स्ट नंबर पर है। अगला प्रश्न है, अंतिम मुगल बादशाह कौन है? तो अंकिल अंतिम मुगल बादशाह जो है वो हमारे बहादुर शाह जफर द्वितीय हैं। अगला प्रश्न दोस्तों आया हुआ था कि स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? तो दोस्तों स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत जो हुई थी वो 1920 में हुआ था। अगर हम बात करें इसकी, इसको शुरू किसने किया था तो इसको महात्मा गांधी ने शुरू किया था। अगला प्रश्न दोस्तों आया हुआ था कि घोड़ा का विलोम शब्द क्या है? तो घोड़ा का जो विलोम शब्द होता है वो घोड़ी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मोतियाबिंद की बीमारी किससे संबंधित है? तो मोतियाबिंद की बीमारी जो संबंधित है वो आँख से संबंधित है। अगला प्रश्न आया था दोस्तों कि ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2020 का आयोजन कहाँ हुआ था? तो ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2020 का आयोजन जो हुआ था वो रूस में हुआ था। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2021 का आयोजन कहाँ होगा, तो 2021 का जो आयोजन होगा वो भारत में होगा। कहाँ होगा 2021 का आयोजन? भारत में होगा। तो ब्रिक्स ब्रिक्स के जितने भी सम्मेलन दोस्तों आप उसको पढ़ लीजिएगा। अगला प्रश्न आया हुआ था दोस्तों कि निम्न में से कौन हॉकी, यहाँ पे हाथी नहीं रहेगा दोस्तों, यहाँ पे रहेगा हॉकी, इसको आप हॉकी बना लीजिएगा। पूछा था कि दोस्तों कि निम्न में से कौन हॉकी का खिलाड़ी नहीं है, तो दोस्तों ये ऑप्शन बेस क्वेश्चन हो गया, तो इसको ऑप्शन में जो भी सही रहा होगा वो सही रहा।
पूछा था दोस्तों कि पौ बारह होना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लाभ ही लाभ। पौ बारह होना मुहावरे का अर्थ हो जाएगा लाभ ही लाभ। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, विस्तीर्ण शब्द का विलोम क्या है? तो विस्तीर्ण शब्द का विलोम जो होता है वो होता है संकीर्ण। क्या होता है? विस्तीर्ण शब्द का विलोम संकीर्ण होता है। इसी प्रकार और हम विलोम कुछ देख लेते हैं। जैसे अगर पूछ लिया जाए आपसे उपकार का विलोम क्या है, तो उपकार का विलोम हो जाएगा अपकार। और प्रसारण का विलोम पूछ लिया यदि प्रसारण, प्रसारण शब्द का विलोम, तो प्रसारण का विलोम हो जाएगा आकुंचन। क्या हो जाएगा प्रसारण का? आकुंचन। और यदि उत्कृष्ट का विलोम पूछ लिया जाए, उत्कृष्ट का विलोम हो जाएगा निकृष्ट, और गरल का हो जाएगा सुधा। आप ऐसे अगर दोस्तों आप अगर विलोम शब्द पढ़ना चाहते हैं तो एक आदित्य की पुस्तक है, पब्लिकेशन है आदित्य, उसी से पढ़िए, गारंटी है उससे पूरा प्रश्न जो है फंस जाएगा आपके ssc gd में। तो चलिए हम चलते हैं सीधे अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, उज्ज्वला योजना की शुरुआत कब हुई थी? तो उज्ज्वला योजना की जो शुरुआत हुई थी दोस्तों वो हुई थी 1 मई 2016 को। कब शुरू हुआ था उज्ज्वला योजना? 1 मई 2016 को। आप दोस्तों योजना से रिलेटेड भी क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा, जैसे केंद्र सरकार की योजनाएं हैं और राज्य सरकार की योजनाएं हैं, ऐसे रिलेटेड एक आध दो क्वेश्चन एग्जाम में पूछ रहे हैं, तो आप इसको अच्छे तरीके से पढ़ लीजिएगा। तो हमारा अगला प्रश्न है, अरावली पर्वतमाला किस राज्य में स्थित है? तो अरावली पर्वतमाला जो स्थित है वह राजस्थान में स्थित है। दोस्तों पर्वतमाला भी से भी एक आध दो क्वेश्चन देखने को मिल जा रहा है, तो आप सभी पर्वतमालाओं को भी पढ़ लीजिएगा अच्छे से, क्या पता आप में भी आ जाए पर्वतमाला से संबंधित प्रश्न। तो अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। अगला प्रश्न दोस्तों क्वेश्चन था कि खूब लड़ी मर्दानी डैश वह तो रानी वाली रानी थी। इसमें क्या भरा जाएगा दोस्तों? तो यहाँ पे झांसी भरा जाएगा। इसको पूरी पूरा सेंटेंस पढ़ेंगे हम, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी।
कि ओडीआई में शीर्ष स्थान पर कौन सा खिलाड़ी है? दोस्तों ओडीआई में जो शीर्ष स्थान पर खिलाड़ी है वो है विराट कोहली। अगर दोस्तों हम प्रेजेंट टाइम की बात करें ओडीआई में, तो प्रेजेंट टाइम में ओडीआई में जो हमारे शीर्ष स्थान पर है वो है बाबर आजम। लेकिन जो है दोस्तों वो बाबर आजम ऑप्शन में नहीं दिया हुआ था। इसका राइट आंसर विराट कोहली हो जाएगा, विराट कोहली ऑप्शन में था।
अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। तो अगला प्रश्न आया हुआ था, बलात् श्रम का संबंध किससे है? दोस्तों बलात् श्रम का संबंध जो है वो शोषण के विरुद्ध अधिकार से है। किससे है बलात् श्रम का संबंध? शोषण के विरुद्ध अधिकार से है। अगर हम बात करें कि यह अनुच्छेद किस अनुच्छेद में है, तो यह अनुच्छेद तेईस से संबंधित है। बलात् श्रम किससे है? अनुच्छेद तेईस से संबंधित है बलात् श्रम। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। तो हमारा अगला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में तेईस हज़ार रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी कौन है? जी हाँ दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा विराट कोहली। ये भी प्रश्न पूछा हुआ था कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में तेईस हज़ार रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी कौन है, तो विराट कोहली। दोस्तों हम मैं देख रहा हूँ कि विराट कोहली से रिलेटेड ज़्यादा प्रश्न आ रहे हैं, तो आप भी अगर आने वाले दिनों में आपका भी एग्जाम है तो आप विराट कोहली से संबंधित प्रश्न को पढ़कर जाइएगा, क्या पता आपके भी एग्जाम में यहाँ से एक दो प्रश्न देखने को मिल जाए। हम अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। तो हमारा अगला प्रश्न है कि पूजनी का शुद्ध रूप क्या है? तो पूजनी का शुद्ध रूप दोस्तों आप देख सकते हैं कि पूजनी नहीं होता है, यहाँ पे होता है पूजनी होता है। आराम से इसको पढ़ेंगे, पूजनीय, देख सकते हैं कैसे लिखा हुआ है पूजनीय। तो अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। तो हमारा अगला प्रश्न है सर्वोत्तम का शुद्ध रूप क्या है? तो देख सकते हैं आपके सर्वोत्तम किस प्रकार से लिखा हुआ है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। तो हमारा अगला प्रश्न है पुर्तगालियों ने गोवा पर कब कब्जा किया था? वो दोस्तों पुर्तगालियों ने जो गोवा पर कब्जा किया था ये 1510 ईस्वी में किए थे। कब किए थे पुर्तगालियों ने गोवा पर कब्जा? 1510 ईस्वी में। अगर हम बात करें कि पुर्तगालियों से गोवा कब आज़ाद हुआ, तो ये आज़ाद हुआ था 1961 में। कब आज़ाद हुआ था? 1961 में पुर्तगालियों से गोवा आज़ाद हुआ था। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। तो अगला प्रश्न है शंघाई सहयोग संगठन एस सी ओ 2020 का आयोजन कहाँ हुआ था? इसका आयोजन जो हुआ था दोस्तों ये रूस में हुआ था। शंघाई सहयोग संगठन एस सी ओ 2020 का आयोजन रूस में हुआ था। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। तो अगला प्रश्न है हमारा कि सी ब्रिज किन दो देशों को जोड़ती है? तो दोस्तों ये जो सी ब्रिज है वह भारत और बांग्लादेश को जोड़ती है। किसको जोड़ती है सी ब्रिज? भारत और बांग्लादेश को। अगर हम इसकी लंबाई की बात करें तो इसकी लंबाई 1.9 किमी लंबा है। यह ब्रिज जो है भारत के त्रिपुरा राज्य के सबरूम से बांग्लादेश के रामगढ़ को जोड़ती है। कहाँ से जोड़ती है? त्रिपुरा राज्य के सबरूम को बांग्ला के बांग्लादेश के रामगढ़ को जोड़ती है। अगले प्रश्न की ओर हम चलते हैं। तो अगला प्रश्न आया हुआ था कि दक्षिण पूर्वी एशिया में किस देश ने मलेरिया में सुधार किया है? इससे संबंधित एक प्रश्न आया हुआ था दोस्तों। ये प्रश्न पूरी तरह से अच्छी तरह से याद नहीं था उनको, तो ऐसा ही बता दिए कि दक्षिण पूर्वी एशिया से संबंधित आया हुआ प्रश्न था कि किसने मलेरिया में सुधार किया हुआ है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। प्रश्न आया है दोस्तों कि 2019 का ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया गया था? तो दोस्तों जो है 2019 का ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था, ये दिया गया था अमिताभ घोष को दिया गया था। दोस्तों ये जो है 23 नवंबर first shift के एग्जाम में नहीं पूछा था, लेकिन 22 नवंबर first shift के एग्जाम में जो है ये क्वेश्चन आया हुआ था। अगर हम दोस्तों बात कर लेते हैं रीजनिंग की, तो रीजनिंग की बात करते हैं तो रीजनिंग सबसे पहले देखते हैं बैठक व्यवस्था से दो प्रश्न आए हुए थे दोस्तों। एक दिया हुआ था छः लोग व्यक्ति बैठे थे, ऐसे ही कुछ क्वेश्चन था, बता रहे थे कि छः व्यक्ति दिया था। बहुत आसान ही क्वेश्चन आया था दोस्तों रीजनिंग से, आप आराम से 25 में से 22 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं रीजनिंग में। अगर हम बात करें कोडिंग डिकोडिंग की, तो कोडिंग डिकोडिंग से भी दो प्रश्न आए हुए थे।
कोडिंग डिकोडिंग से दो प्रश्न आए हुए थे और कागज़ कटिंग और पेपर कटिंग जो थे, कागज़ कटिंग और पेपर कटिंग तो एक ही हो गया। तो कागज़ और पेपर कटिंग से जो प्रश्न आया हुआ था एक प्रश्न आया था, पासा से भी एक प्रश्न आए हुए थे और दर्पण प्रतिबिंब से भी एक प्रश्न आया हुआ था।
है वर्तमान समय में सोमालिया के प्रधानमंत्री कौन है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मोहम्मद हुसैन रुबेल। कौन है वर्तमान समय में सोमालिया के प्रधानमंत्री? मोहम्मद हुसैन रुबेल। अगला प्रश्न आया हुआ था दोस्तों कि जाति शब्द का विलोम क्या है? तो दोस्तों ऑप्शन में जो है कुजाति नहीं दिया हुआ था, तो ऑप्शन में इसका दिया था विजाति, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जाति शब्द का विलोम विजाति है। अगला प्रश्न आया हुआ था दोस्तों कि पंकज का समानार्थी शब्द क्या है? तो दोस्तों इसमें पंकज का समानार्थी बहुत सारे हो जाते हैं, जैसे हम देख लेते हैं पंकज का कौन कौन सा समानार्थी शब्द है। तो नीरज, सरोज, जलज, कंज, राजीव, अरविंद, शतदल, अंबुज, सरसिज, नलिन, पुष्कर और पुंडरीक जो है वह इतने सारे कमल के समानार्थी शब्द है। तो इसमें से ऑप्शन में से एक ही नहीं, एक भी नहीं दिया होगा तो उसमें ऑप्शन से इसको करना था। अगला प्रश्न दोस्तों आया था कि सुपर्णरेखा को कैसे लिखा जाएगा? दोस्तों ये मैंने सही से नहीं लिख पाया हूँ इसको मैं, तो यही पूछा था कि देखो सुपर्ण सुपर्णरेखा का शुद्ध रूप क्या है, तो इसको ऑप्शन से भी छांटना था। अगला प्रश्न है दोस्तों रीजनिंग का एक प्रश्न आया हुआ था कि 16 संबंधे 120 संबंधे 18 संबंधे वाट के संबंधे 22 संबंधे 231, यानी दोस्तों आपको बताना था कि इस वाट की जगह क्या आएगा। यदि दोस्तों आपको इसका आंसर पता है इस रीजनिंग वाले प्रश्न का तो आप, आप आंसर कमेंट में दे सकते हैं और लॉजिक भी इसका बता दीजिए कि इसमें कौन सा लॉजिक लगाया हुआ है। अब चलते हैं दोस्तों हम अपने first shift के एग्जाम को 16 नवंबर के। तो हमारा first shift में पहला प्रश्न था दोस्तों कि समास का विलोम शब्द क्या है? तो समास का विलोम जो, जो शब्द है वह व्यास हो जाएगा। अगला प्रश्न है मुहम्मद मुँह की खाना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो मुँह की खाना मुहावरे का अर्थ जो होता है वो परास्त होना या बुरी तरह से हार जाना। अगला प्रश्न है भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो भारत की सबसे ऊंची चोटी जो है वो केटू, यानी कि इसको गॉडविन ऑस्टिन भी कहा जाता है। इसकी ऊंचाई 8611 मीटर है। अगला प्रश्न दोस्तों आया हुआ था कि सिगमो महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो सिगमो महोत्सव जो मनाया जाता है वो गोवा राज्य में मनाया जाता है। अगला प्रश्न आया था दोस्तों कि पावर प्ले के समय कितने खिलाड़ी बाहर होते हैं? तो दोस्तों क्रिकेट में जो पावर प्ले का समय होता है उसमें दो खिलाड़ी को बाहर कर दिया जाता है। अगला प्रश्न है समझौता एक्सप्रेस किन दो देशों के बीच चलती है? तो समझौता एक्सप्रेस जो दोस्तों वो चलती है भारत और पाकिस्तान के बीच चलती है। अगला प्रश्न है वर्तमान समय में भारत के स्वास्थ्य मंत्री कौन है? तो दोस्तों वर्तमान समय में भारत के स्वास्थ्य मंत्री जो है वो मनसुख मांडविया है। अगला प्रश्न है अजंता की गुफा का संबंध किस धर्म से है? तो अजंता की गुफा का संबंध जो है वो बौद्ध धर्म से है। अगला प्रश्न है विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल हो जाएगा। अगला प्रश्न है
माउंटेन एवरेस्ट को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? तो माउंटेन एवरेस्ट को नेपाल में सागर माथा के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न आया हुआ था दोस्तों कि इसरो की स्थापना कब हुई थी? तो इसरो की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न है ईसीजी का संबंध किससे है? दोस्तों ईसीजी का संबंध जो है वो हमारा हृदय से है। दोस्तों एक तो होता है ईईजी, ईईजी जो होता है वो हमारा मस्तिष्क से होता है और ईसीजी जो होता है हमारा वो हृदय से संबंधित होता है। अगला प्रश्न है कि मसालों का बगीचा किसे कहा जाता है? तो मसालों का बगीचा केरल को कहा जाता है। अगला प्रश्न है विश्व की दूसरी सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो विश्व की दूसरी सबसे लंबी नदी है जो वो अमेजन है। अगला प्रश्न आया था दोस्तों कि श्रीलंका की राजधानी क्या है? तो श्रीलंका की जो नई राजधानी बनी दोस्तों वो बने श्री जयवर्धन कोट्टेपुरम। अगला प्रश्न है कि एच टी एम एल का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका दोस्तों होता है दोस्तों एच टी एम एल का पूर्ण रूप होता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज होता है। अगला प्रश्न है माउंटेन एवरेस्ट को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? तो ये सागर माथा के नाम से जाना जाता है। दोस्तों
दोस्तों वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन वाले घंटे को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको इस प्रकार की वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद।